एक बड़ा खुशखबरी निकल के आया है दोस्तों, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, ठीक है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, लगातार कुछ महीनों में आईआरएफसी स्टॉक में गिरावट, यानी इसने जो ऑल टाइम हाई किया था 229 का, उसकी बाद ही आईआरएफसी में गिरावट चल रहा है। देखो दोस्तों, इसका रीज़न क्या है, कल इसका टारगेट क्या हो सकता है, कल ये शेयर फिर से दस सौ का लेवल जो है वो तोड़ेगा या ऊपर के लेवल में जाएगा, ट्रेड करेगा, इसके बारे में गाइस बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, मैंने पहला भी कहा था कि भाई डरने का नहीं है भाई, अभी जितना हो सके माल उठा लो, अभी ख़रीदने का एक मौका दे रहा है, क्योंकि दोस्तों आज ना कल आईआरएफसी जो ऑल टाइम हाई किया है वो तो भाई टच करेगा ही करेगा ज़रूर। अगर आपने दोस्तों ऊपर के लेवल में इसको बाई करके बैठा है तो अगर आपका पोर्टफोलियो बहुत रेट में चल रहा है, लॉस हो रहा है, बहुत लॉस हो रहा है, क्योंकि दोस्तों सिर्फ आपका नहीं है भाई, सभी का लॉस चल रहा है, जितने भी रिटेलर इन्वेस्टर है सभी का लॉस चल रहा है। और देखो दोस्तों, कल का टारगेट क्या हो सकता है, कल अगर बाजार खुलते इसका जो 163 का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अगर पार करता है तो शेयर में थोड़ा तेज़ी आ सकता है। अगर 150 का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अगर तोड़ता है तो शेयर में दोस्तों गिरावट आ सकता है। इसका लास्ट सपोर्ट लेवल है दोस्तों 140 का, अगर ये तोड़ता है तो दोस्तों 120 का आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर दोस्तों कल बाजार खुलते इसका जो 163 का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अगर पार करता है तो दोस्तों इसको आप लॉन्ग टाइम बेसिस रख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों डरने का नहीं है दोस्तों, अगर आप लॉन्ग टाइम बेसिस में आए हो मार्केट में दो साल तीन साल या चार साल के लिए तो दोस्तों अच्छा है, क्योंकि दोस्तों आईआरएफसी स्टॉक में दोस्तों लॉन्ग टाइम जो इन्वेस्टर है लॉन्ग टाइम के लिए काफ़ी अच्छा आपको प्रॉफिट देगा। क्योंकि दोस्तों देखो चौबीस रुपये का शेयर आज कितना में ट्रेड कर रहा है, एक बार सोचो दोस्तों। अगर आप फाइव ईयर्स पहले इसको ज़्यादा नहीं दोस्तों, अगर एक लाख रुपया इन्वेस्ट कर लेता तो आज आपका पास कितना हो जाता भाई, एक बार सोचो। क्योंकि दोस्तों डरने का नहीं है, पैनिक नहीं होने का दोस्तों। और इसका जो आरएसआई है दोस्तों अभी भाई तेज़ी आएगा, क्योंकि दोस्तों कल मार्केट खुलते इसका जो 163 का जो लेवल है वो अगर पार करता है तो आईआरएफसी 120 का लेवल तो नहीं तोड़ेगा भाई। अगर 163 का जो लेवल है वो अगर पार करता है तो 200 या 250 या 300 का टारगेट दिखा सकता है, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टाइम बेसिस रख रहे हो तो भाई आप 400-500 का टारगेट रख सकते हैं एक साल दो साल के लिए, ठीक है दोस्तों। भाई देखो ग्लोबल मार्केट में सभी मार्केट में अभी क्या है डाउन चल रहा है, नैस्डैक भी देखो, डॉ जोन्स भी देखो, सब डाउन है ग्लोबल मार्केट, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा भाई अभी वॉर चल रहा है ना, तो सभी को ही पता है। क्योंकि दोस्तों जब वॉर ख़त्म हो जाएगा तो स्टॉक में तेज़ी आ सकता है ग्लोबल मार्केट में, और ग्लोबल मार्केट जब तेज़ी आ, आ जाएगा तो इंडियन मार्केट भी दोस्तों अच्छा खासा परफॉर्मेंस देगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का है दोस्तों, होल्ड करो, सब्र रखो, और दो साल तीन साल के लिए जो निवेशक है वही तो प्रॉफिट लेके भाई जाएगा ना मार्केट में। तो दोस्तों अगर आप सेल करना चाहते हो तो भाई आपको बहुत लॉस होगा, होल्ड करो लंबे समय तक, दो साल तीन साल दे दो, बस टेंशन ना हो दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो में इतना ही। और दोस्तों ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं कि होल्ड करो सेल करो बेचो, ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए। Thank you for watching.